नमस्कार दोस्तों, बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से बीपीएससी शिक्षक भर्ती फेज टू का ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिंक भी एक्टिवेट हो चुकी है। तो इसको फॉर्म को कैसे भरना है इस वीडियो में हम लोग देखेंगे स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पल पल की अपडेट के लिए। अगर आपको पूरी जानकारी वगैरह पढ़ना है तो नोटिफिकेशन वगैरह जो है सारा कुछ ऑफिशियल साइट पे भी उपलब्ध है और रोजगार बिहार डॉट कॉम पे भी उपलब्ध है, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वगैरह सब कुछ यहाँ पे बताया गया है, रोजगार बिहार डॉट कॉम पे भी आकर आप लोग चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग डायरेक्टली देखिए रोजगार बिहार डॉट कॉम पे लिंक उपलब्ध है ऑनलाइन के लिए, तो यहाँ से डायरेक्टली हम लोग क्लिक करेंगे। देख सकते हैं एक्टिवेट हो चुका है पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस को। तो इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं ऑनलाइन के लिए पोर्टल यहाँ पे खुल जाता है। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने के लिए देखिए यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, तो अप्लाई ऑनलाइन वाले पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो है फॉर्म खुल जाती है, लेकिन फॉर्म भरने से पहले योग्यता वगैरह जो है आप अच्छे से चेक कर लीजिएगा, ठीक है, कि आप किस से कौन से शिक्षक बनने के लिए एलिजिबल हैं, क्योंकि कैंडिडेट जो है बहुत गलतियाँ कर देते हैं, जानबूझ के तो नहीं करते हैं लेकिन गलती हो जाती है। तो पहले आप अपना श्योर हो जाइएगा कि कौन सा शिक्षक बनने के लिए आवेदन करना चाहते हैं, उसके बाद ही फॉर्म को कंप्लीट करिएगा। तो चलिए मैंने सब कुछ देख लिया है, आ, वो मैं आपको इस वीडियो में पूरा दिखाऊंगा कैसे क्या कहाँ पे क्या भरना है। तो बने रहिएगा अंत तक, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फिलहाल इस फॉर्म को थोड़ा सा हम लोग करते हैं जूम, ताकि क्लियर क्लियर जो है साफ साफ दिखाई दे। तो देख सकते हैं फॉर्म में सबसे पहले जो है आपको अपना नाम भरना है, first name, middle name, last name. तो नाम अगर आप मिडिल में कुछ नहीं है तो खाली छोड़ेंगे, ठीक है। फर्स्ट नेम लास्ट नेम भरेंगे। फिर यहाँ पे पिता का नाम है, फादर का नाम है। अगर महिला है तो यहाँ पे विवाहित महिला है तो हस्बैंड का भी नाम भर सकते हैं। और यहाँ पे माता का नाम भरना है, ठीक है, मदर का नाम भरना है। और यहाँ पे आधार नंबर देना है। अगर आप आधार नंबर नहीं देते हैं, मान लिया जाए आपके पास आधार में कुछ गलती है तो पैन कार्ड भी दे सकते हैं, लेकिन पैन कार्ड अगर आप देंगे तो आपको 200 एक्स्ट्रा एप्लीकेशन फ़ीस देना होगा, जो भी आपके कैटेगरी के अनुसार एप्लीकेशन फ़ीस है, जो कि आप रोजगार बिहार डॉट कॉम पर विजिट करके देख सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस देखिए यहाँ पे पूरी विस्तार से बताई गई है एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। देखिए general E W S B C E B C male candidate के लिए सात सौ पचास रुपये, general E W S B C E B C female के लिए दो सौ जो बिहार के महिला है, और एस सी एस टी और दिव्यांग मेल फीमेल के लिए दो सौ रुपये है। अदर स्टेट वालों को, चाहे वो महिला हो पुरुष हो, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, उनको सात सौ पचास रुपये देने हैं। तो इसके अलावा अगर आप आधार नंबर नहीं देंगे तो देखिए यहाँ पे बताया गया है फॉर्म में आधार नंबर नहीं देने पर दो सौ रुपये एक्स्ट्रा देना होगा। तो यही फॉर्म में आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे जो फॉर्म है आप देख पा रहे होंगे, तो यहाँ पे जो फॉर्म है यहाँ पे अगर आप पैन कार्ड देते हैं तो आपको दो सौ रुपये एक्स्ट्रा देना होगा। देखिए यहाँ पे बताया गया है। तो मैं यहाँ पे आधार ही रहने देता हूँ, आधार डाल आधार नंबर यहाँ पे डाल देंगे और आधार को आपको अपलोड कर देना है। और कितना केबी में करना है आपको पता ही होगा, सौ केबी से ज़्यादा का अपलोड नहीं करना है, ठीक है। सौ केबी में पहले आप अपने जितने भी डॉक्यूमेंट आपके हैं सभी को सौ के बी का पहले बना लीजिएगा। अगर आप देखिए यहाँ पे बताया गया नोटिफिकेशन के माध्यम से गाइडलाइंस के हिसाब से आप देखेंगे तो देखिए सभी पीडीएफ फॉर्मेट में ही आपको अपलोड करना है। अधिकतम सौ के बी साइज में ही आपको अपलोड करना पड़ेगा जितने भी डॉक्यूमेंट आपके पास है, तो सारे के सारे जो है आपको सौ के बी पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। फिर यहाँ पे आता है तो यहाँ पे पूछता है कि क्या आप इंडिया के निवासी हैं, सिटीजनशिप, तो यहाँ पे यस कर लेंगे। फिर अगर आप बिहार के निवासी हैं तो यस करेंगे, अगर अदर स्टेट के हैं तो नो करेंगे। तो मैं यहाँ पे यस कर देता हूँ। यस करते ही देखिए अगर आप बिहार के निवासी हैं तो यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट देना होगा, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट यानी कि निवास प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र। आवासीय प्रमाण पत्र का सीरियल नंबर, जो सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। और कब इशू किया गया है कैलेंडर के माध्यम से डेट भी आपको सेलेक्ट करके डालना है। डालने के बाद यहाँ पे देखिए सर्टिफिकेट को अपलोड भी करना है, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट को, आवासीय प्रमाण पत्र को यहाँ पे सौ के बी में अपलोड कर देना है। अब देखिए इसके नीचे जो है आपको देखने को मिल जाता है रिजर्वेड कैटेगरी यानी आरक्षण अगर आप चाहते हैं तो यस करेंगे। अगर यस करते हैं तो देखिए यहाँ पे यस करेंगे तो किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो आपको बताना होगा। E W S, S C, S T, E B C, B C, जो भी कैटेगरी आपकी है उसे सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे ही अगर ई डब्ल्यू एस भी सेलेक्ट करते हैं, देखिए ई डब्ल्यू एस करेंगे तो ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट नंबर देना होगा। देखिए सेलेक्ट कास्ट नेम यहाँ पे बात पूछता है, तो जो भी आपका कास्ट है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करके डाल देंगे, ठीक है। फिर अगर आप यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर, ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र डालना है, इशू डेट डालना है और बिहार, बिहार से बना है या फिर अदर स्टेट से, तो ये आपको सेलेक्ट करके डालना है। तो मैं अगर बिहार से है तो बिहार का सेलेक्ट करके डालेंगे और ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र को अपलोड कर देंगे। अगर आप दूसरे कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, मान लीजिए एस सी से बिलोंग करते हैं तो एस सी सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कास्ट देखिए सेलेक्ट कर लेना है, कौन से कास्ट से आप बिलोंग करते हैं वो कास्ट आपको यहाँ पे सेलेक्ट करके डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पे सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट नंबर डालना है, कब जारी किया गया है कास्ट सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र, कैलेंडर के माध्यम से आप डेट सेलेक्ट कर लेंगे, इशू डेट, और बिहार से बना हुआ है तो बिहार को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सौ के बी में आपको कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है। उम्मीद करता हूँ ये दोनों समझ चुके होंगे। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आ जाता है कि क्या आप मैरिड अनमैरिड जो भी है उसे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। अनमैरिड है तो अनमैरिड, मैरिड है तो मैरिड, जो भी है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करने को कहा जाएगा, मेल फीमेल थर्ड जेंडर, तो जो भी है उसे सेलेक्ट कर, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाता है कि क्या आप फ्रीडम फाइटर के रिलेटिव हैं, स्वतंत्रता सेनानी के रिलेटिव परिवार के सदस्य हैं, तो हाँ या ना पे क्लिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नो ही रह। फिर यहाँ पे आ जाता है डिजेबिलिटी, जो 40% से अधिक दिव्यांग हैं वो यस करेंगे। अगर आप यस करेंगे, ठीक है, यस करेंगे तो यहाँ पे आपको किस टाइप के दिव्यांग हैं वो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए अगर आप ऑर्थोपेडिकली हैं तो ऑर्थोपेडिकली सेलेक्ट करेंगे और सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पे सीरियल नंबर डालना है, फिर यहाँ पे इशू डेट डालना है और ये कहाँ से बना हुआ है चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल चुने, तो जो भी आपको दिखाई दे यहाँ पे डाल सकते हैं। डालने के बाद यहाँ पे अपलोड करना होगा सर्टिफिकेट को। फिलहाल मैं इसे नो कर देता हूँ दिव्यांग वाले सेक्शन को, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली हट। अब नीचे आते हैं तो देखिए यहाँ पे पूछता है कि, अ, फीस में देखिए छूट मिलता है एस सी, एस टी और डिजेबिलिटी और फीमेल कैंडिडेट को। तो जो बिहार के दिव्यांग वगैरह हैं या डिजेबिलिटी कैंडिडेट हैं या फीमेल हैं या फिर S C S T candidate हैं तो उनको दो सौ रुपये लगता है। तो, अ, फीस में अगर छूट चाहते हैं तो यस करेंगे तो आपको दो सौ रुपये लगेंगे, अगर नो कर देंगे तो आपको जनरल के बराबर पैसा देना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो देखिए नीचे आपसे पूछता है कि क्या आप एक्स सर्विसमैन हैं, तो हाँ या ना पे क्लिक कर लेंगे, तो मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। फिर यहाँ, यहाँ पे आ जाता है कि पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय, अ, स्थान, स्थानांतर्गत नियुक्ति एवं कार्यरत शिक्षक, क्या आप पहले से पंचायती राज, अ, नगर या फिर किसी भी टाइप के शिक्षक हैं, तो यहाँ पे हाँ या ना कर सकते हैं। मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ। अगर यस करेंगे तो किस पोस्ट पे आप कार्यरत हैं वो आपको डालना है, और स्कूल का नाम डालना है, किस ज़िले में है वो डालना है, और, अ, आपका जो ज्वाइनिंग लेटर वगैरह है वो आपको यहाँ पे डालना होगा, अ, सर्टिफिकेट नंबर और यहाँ पे इशू डेट और, अ, यहाँ पे स-, ज्वाइनिंग लेटर को अपलोड भी करना होगा। तो फिलहाल मैं यहाँ पे नो, नो करते हैं। अब यहाँ पे आ जाता है आपकी प्रशैक्षणिक योग्यता, यानी कि बीएड या डीएलएड या बीएलएड जो भी आपने कर रखा है वो आपको चयन करना है। अगर आप, अ, सिक्स टू एट के लिए आवेदन कर रहे हैं तो देखिए ऊपर वाला आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। अगर आप इलेवन ट्वेल्व के लिए विज्ञान विषय या कंप्यूटर विषय के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो ये वाला सेलेक्ट करेंगे, सेकंड वाला। अगर आप इलेवन ट्वेल्व के लिए केवल संगीत विषय के लिए आप, अ, आवेदन करना चाहते हैं तो ये वाला सेलेक्ट करेंगे। और अपनी योग्यता देख लीजिएगा, ठीक है, उसके बाद ही आप आवेदन करिएगा। योग्यता वगैरह नोटिफिकेशन में दिया हुआ है पूरा डिटेल के साथ, और रोजगार बिहार डॉट कॉम पे भी बताया गया है, तो वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। अगर ललित कला, संगीत या नृत्य क-, के लिए नाइन टेन के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो ये वाला सेलेक्ट करेंगे। और विशेष विद्यालय अध्यापक यानी जो बी सी बी सी के लिए, अ, बनाया गया है स्कूल, उसके लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो ये वाला सेलेक्ट। फिलहाल मैं, अ, सिक्स टू एट वाला के लिए यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, जिसमें देखिए बी एड वाले भी एलिजिबल हैं, बी एड एम एड वाले भी एलिजिबल हैं, बी एल एड वाले भी एलिजिबल हैं, बी ए एड वाले भी एलिजिबल हैं, बी एस सी एड वाले भी और बी पी एड वाले भी, और प्रारंभिक शिक्षा यानी डी एल एड वाले भी, आ, इसमें एलिजिबल है। तो इसको मैंने ऊपर वाले सेलेक्ट कर दिया है। अब नीचे आ जाता है कि आपके द्वारा उत्तीर्ण पात्रता परीक्षा या दक्षता परीक्षा जो, आ, किया है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यानी अगर आप पहले से टीचर हैं तो आपको दक्षता परीक्षा सेलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पे केवल दक्षता परीक्षा दिया गया है, ठीक है। और तो यहाँ पे स-, one two five, six two eight, nine ten, eleven twelve जिसके लिए भी आपने किया है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन दे, दे, दे देता है, और आपको सर्टिफिकेट भी दक्षता परीक्षा का अपलोड करना पड़ेगा, सीरियल नंबर भी डालना पड़ेगा। फिलहाल मैं यहाँ पे पात्रता परीक्षा कर देता हूँ, यानी सी टेट बी टेट वाले।
तो यहाँ पे मैं पात्रता परीक्षा और दक्षता परीक्षा वाला सेलेक्ट कर देता हूँ। तो इसमें नीचे पूछता है कि आप इनमें से किस पात्रता परीक्षा को पास कर रखे हैं या दक्षता परीक्षा को धारण कर रखे हैं। तो यहाँ पे देखिए C TET paper two, B TET paper two, ये सिक्स टू एट के लिए है, ठीक है, सिक्स टू एट के लिए दिखाया गया है। तो यहाँ पे सी टेट मैं यहाँ पे पेपर टू सेलेक्ट कर देता हूँ, ओके करते हैं। अब यहाँ पे आ जाता है कि क्या आप बिहार स्टेट पेपर वन भी पास है, तो नाइन टेन के लिए भी आवेदन करना चाहते हैं या एलेवन ट्वेल्व के लिए भी आवेदन करना चाहते हैं, तो आपके अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पे बताया गया है कि स्टेट परीक्षा पास होना चाहिए। और स्टेट स्टेट पेपर वन वाले को देखिए यहाँ पे चार साल दिया गया है। स्टेट पेपर वन यहाँ पे माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए दस दस साल एज में छूट भी दी गई है। तो यहाँ पे मैं इसको नहीं करूँगा क्योंकि सिक्स टू एट के लिए सिर्फ मैं यहाँ पे आवेदन कर रहा हूँ। अब आगे बढ़ते हैं तो नीचे अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं इसमें, अगर आपके पास स्टेट वगैरह है तो ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाता है बिहार स्टेट पेपर टू केवल क्लास एलेवन टू ट्वेल्व के लिए। तो इसमें आप कोई भी अगर आप आपका है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, पात्रता परीक्षा स्टेट वगैरह पेपर टू पास है तो ये इसमें सेलेक्ट कर लेंगे, मैं यहाँ पे नहीं करूँगा। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे C TET paper two, B TET paper two, दक्षता परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा सिक्स टू एट के अध्यापक के लिए डिटेल। तो यहाँ पे क्या करना है, जो आपने यहाँ पे सेलेक्ट किया सी टेट के लिए यहाँ पे, तो सी टेट का आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट जो है पेपर टू का आपको अपलोड कर देना है। यहाँ पे देखिए सर्टिफिकेट नंबर डालना है, सर्टिफिकेट नंबर डालने के बाद यहाँ पे अपलोड भी कर देना है। तो सी टेट का मार्कशीट आप दे, देखेंगे तो सबसे ऊपर में आपको सर्टिफिकेट नंबर भी देखने को मिल जाएगा। इशू डेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे कैलेंडर के माध्यम से और सौ के बी में यहाँ पे अपलोड पीडीएफ कर देना है। फिर यहाँ पे आ जाता है कि आप इनमें से किस विद्यालय अध्यापक की अनिवार्य अर्हता रखते हैं। तो अगर आप B C E B C school के लिए अर्हता रखते हैं, एलिजिबल हैं, तो नीचे वाला सेलेक्ट करेंगे। अगर नहीं है तो देखिए सिक्स टू एट के लिए तो ये है ही, और नाइन टेन के लिए रेगुलर टीचर वाले के लिए यहाँ पे दिया गया है, तो ये वाला सेलेक्ट ऊपर वाला कर लेंगे। फिर यहाँ पे आ जाता है कि language qualifying part one mandatory जो है, जो परीक्षा में आपका कौन सा भाषा आप परीक्षा देना चाहते हैं, उर्दू, बंगला या हिंदी, तो मैं यहाँ पे हिंदी कर देता हूँ। फिर यहाँ पे आ जाता है देखिए डेट ऑफ बर्थ है, तो डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे एक करके, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ जो है आपका सेलेक्ट कर लेंगे। फिर डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद दोस्तों देखिए एक ऑप्शन और यहाँ पे खुलता है, किस क्लास के लिए आप एलिजिबल है वो आपको दिखा देता है। तो मैं यहाँ पे देखिए इस पे आपको टिक कर लेना होता है। तो देखिए यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दिखाता है, ठीक है। तो देख लीजिएगा कि आपका एलिजिबल है कि नहीं है, तो यहाँ पे ओके करना है। तो ये देखिए यहाँ पे हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट आपसे पूछेगा, ठीक है, सब्जेक्ट भी पूछेगा, तो सब्जेक्ट भी यहाँ पे आपको डाल देना है, किस सब्जेक्ट के लिए आप एलिजिबल हैं। आप अपने डिग्री के अनुसार देख लीजिएगा, सर्टिफिकेट के अनुसार देख लीजिएगा कि किस सब्जेक्ट के लिए आप एलिजिबल हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो रोजगार बिहार डॉट कॉम पर उपलब्ध है या फिर ऑफिशियल नोटिफिकेशन से भी देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सामाजिक विज्ञान पे, इनका जो है सामाजिक विज्ञान पे एलिजिबल है तो यह सामाजिक विज्ञान यहाँ पे सेलेक्ट कर देते हैं। यहाँ पे आ जाता है एड्रेस, कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी पत्राचार का पता पूरा फिल कर लेंगे। फिर परमानेंट एड्रेस है तो ये यहाँ पे डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ पे आ जाता है कि जो योग्यता आपने आप निर्धारित है वो आप धारण करते हैं कि नहीं, तो हाँ या ना पे क्लिक करना है, तो यहाँ पे यस ही रहने देंगे। फिर आ जाता है यहाँ पे ईमेल एड्रेस, दो बार, एक बार यहाँ पे डालेंगे, एक बार यहाँ पे डालेंगे और वेरीफाई भी करेंगे ओटीपी के माध्यम से, तो वेरीफाई हो जाएगा। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर है, फिर गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो मोबाइल नंबर भी पे ओटीपी जाएगी और ओटीपी यहाँ पे डाल के वेरीफाई कर लेना है और ये कैप्चा यहाँ पे डालेंगे और सबमिट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर लेंगे। जैसे ही दोस्तों आपका सबमिट रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो आपको यूजर आईडी, रजिस्ट्रेशन नंबर और यूजर आईडी आपको मिल जाएगा, यूजर नेम और पासवर्ड भी आपको मिल जाएगा। तो इस यूजर नेम और पासवर्ड के माध्यम से आपको दोबारा लॉगिन करना पड़ेगा, ठीक है। दोबारा से यहाँ पे देखिए यूजर नेम डालना है और यहाँ पे पासवर्ड डालना है और ये कैप्चा कोड यहाँ पे डाल के लॉगिन कर लेना है। अब दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, डैशबोर्ड देखिए ओपन हो चुका है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको डिटेल भी दिखने को मिल जाएगा, ठीक है, डिटेल देख लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए आपका रजिस्ट्रेशन डेट भी दिखाएगा। तो यहाँ पे सब कुछ देखने के बाद देखिए नीचे आपका पेमेंट का ऑप्शन आपको मिल जाता है। You have not completed your application process, please make payment. तो क्लिक यहाँ पे करना है और आपका जो पेमेंट है वो कंप्लीट कर लेना है। तो जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए आपका नाम, ठीक है, और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपके पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह आपको सब कुछ देखने को मिल जाता है। और नीचे आपका पेमेंट कितना करना है वो भी दिखाएगा। तो यहाँ पे मैंने आरक्षित कैटेगरी सेलेक्ट किया था इसलिए यहाँ पे 200 दिखा रहा है। अगर आप जनरल कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं तो आपको साढ़े सात सौ रुपये दिखाई देंगे। तो आप देखिए यहाँ पे प्रोसीड बटन दिखाई दे रही है, प्रोसीड पे कर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप अपना पेमेंट को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए पेमेंट करने के लिए आपको तीन तरीके मिलते हैं, एक तो नेट बैंकिंग है, दूसरा डेबिट कार्ड है, तीसरा क्रेडिट कार्ड है। तो जिससे भी आप करना चाहें उससे आप कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डेबिट कार्ड यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, फिर आप पेमेंट को कंप्लीट कर लेंगे। पेमेंट सक्सेसफुल हो जाने के बाद यहाँ पे स्लिप भी आपको मिल जाती है, तो इसको भी आपको प्रिंट करके रख लेना है पेमेंट वाला, क्योंकि हो सकता है काउंसलिंग में ज़रूरत पड़ जाए, तो इसको प्रिंट करके रख लेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका दिखाता है पेमेंट, इसको प्रिंट करने के बाद यहाँ पे बैक टू डैशबोर्ड आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो डैशबोर्ड आपका फिर से खुल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे नीचे आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। क्यों नहीं देखने को मिलेगा? देखिए यहाँ पे पेमेंट डेट देखने को मिल रहा है आपको पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस को और रजिस्ट्रेशन डेट पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस को। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म अभी कंप्लीट नहीं हुई है, अभी बहुत सारी जानकारियाँ जो है भरनी बाकी है, जैसे फ़ोटो सिग्नेचर वगैरह अपलोड करना बाकी है। तो वो कैसे होगा ये जो है आपका अभी रजिस्ट्रेशन और पेमेंट शुरू किया गया है और जो ऑनलाइन आवेदन जो है दोस्तों वो 10 तारीख से शुरू होगी। देख पा रहे होंगे 10 नवंबर 2023 से अपने फॉर्म को कंप्लीट कर पाएंगे। तो 10 तारीख को जैसे ही अपने डैशबोर्ड में लॉगिन करेंगे यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से, तो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करने का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो जैसे ही यहाँ पे लिंक एक्टिवेट होती है तो मैं आपके लिए पार्ट टू का वीडियो लेकर आऊँगा, फॉर्म कंप्लीट करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो 10 तारीख तक इंतज़ार करना पड़ेगा। 10 तारीख को जैसे ही आएगा मैं आपको कंप्लीट करके दिखाऊंगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे और डेट वगैरह देखिए रोजगार बिहार डॉट कॉम पर पूरी जानकारी के साथ उपलब्ध है। जैसे कि देखिए रजिस्ट्रेशन और पेमेंट का पाँच ग्यारह से लेकर चौदह ग्यारह तक है, तो पाँच ग्यारह से लेकर चौदह ग्यारह तक अपना रजिस्ट्रेशन और पेमेंट कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। फिर registration and payment with late fees, अगर आप इस डेट में नहीं कर पाते हैं तो आपको लेट फीस के साथ सत्रह ग्यारह दो हज़ार तेईस तक भी अपना रजिस्ट्रेशन और पेमेंट कर सकते हैं। अप्लाई ऑनलाइन जो फॉर्म मैंने अभी आपको दिखाया कि दस तारीख से एक्टिवेट होगा, तो दस तारीख से अपने फॉर्म को कंप्लीट कर लीजिएगा, ठीक है। लास्ट डेट जो है पच्चीस नवंबर दो हज़ार तेईस दी गई है ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। एग्जाम डेट पहले से बताया हुआ है, सात से लेकर दस दिसंबर 2023 तक एग्जामिनेशन हो सकती है। हालांकि ये डेट चेंज हो सकता है, तो ये बाद में देखा जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले पल पल की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।